टीवी का सबसे पॉपुलर और वियालिटी शो बिग बॉस के नए सीजन का धमाकेदार आगास हो चुका है शो को शुरू हुए दो दिन हो गए हैं इस सीजन में बिग बॉस के घर में हलचल भी शुरू हो गई है दो दिन में ही घर के अंदर के सदस्यों के बीच लगतार, नोग जोक और तकरार देखने को मिल रही है इन तामजाम के बीच अब्दूरोजिक अपनी क्यूटनेस से लोगों का सारा ध्यान अपनी तरफ खीशने में काम्याब रहे अब दूसरे एपिसोड में भी खोब बंप पटा के दागे गए बिच बॉस के घर में दूसरे दिन नॉमिनेशन हुआ जहां सब को बारी बारी से आकर बिना वजह बताए दो को नॉमिनेट करना था इसमें निम्रित कौर अहलुआलिया नॉमिनेट नहीं हुई क्योंकि वो कैप्टन है बिच बॉस ने उन्हें दो लोगों को सीधे सीधे नॉमिनेट करने की पावर दी वो जिसे नॉमिनेट करेंगी वो सीधे सीधे घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हो जाएगा फिर उन्होंने अर्चना और शिव का नाम लिया इसके बाद शाली ने अब्दू और साजित को नॉमिनेट किया श्रीजीता डे ने गौरी नागौरिक और टीना दत्ता को नॉमिनेट किया तीना ने साजिद और स्टेन को नॉमिनेट किया मान्या ने स्टेन और गौरी नगौरी को नॉमिनेट किया अंकित ने गौरी और एमसी स्टेन को नॉमिनेट किया तूर्चना ने एमसी स्टेन और साजित को नॉमिनेट किया साजिद ने टीना और शालीन क को किया शिव ने गौतम वीज और श्रीजिता डे को किया प्रियंका ने साजिद और MC Stain को नॉमिनेट किया सुंबुल ने साजिद और मान्या को MC Stain ने प्रियंका और गौतम को किया सौंदर्या ने अब्दू और अंकित को किया गौरी ने गौतम और अंकित को नॉमिनेट किया अब्दू ने सौंदर्या और शालीन को किया सौंदर्या टीना और मान्या सिंग ने नॉमिनेशन के दौरान सौरी बोला था ऐसे में बिग बॉस गुसा हो गए उन्होंने इन्हें सजा दी और कहा कि जब तक उनका अगला आदेश नहीं आता तब तक घर का सारा काम ये तीनों ही करेंगी हलाकि इसका मजाक अर्चाना ने जम कर बनाया ये देख तीना चिड़ गई बता दे किस हफते शेव ठाकरे अर्चाना गौतम, MC स्टेन, साजित खान, गौतम विज और गौरी ना गौरी नॉमिनेट हुए हैं नॉमिनेट की प्रकरिया के दौरान सबसे ज्यादा सदस्यों ने इन पांच को ही टार्गेट किया और बाद में बिग बॉस ने इन्हें नॉमिनेट कर दिया फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए One India हिंदी के साथ